Hello everyone, welcome to the channel Nitesh Education 27। Friends, मैं इस चैनल पर UGC NET paper first and paper two education and psychology की तैयारी करवाता हूं। साथ ही साथ all over India PhD admissions and all type of teaching vacancies like professor, associate professor, assistant professor, TGT, PGT, साथ ही साथ यूजीसी NTA NET से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स आप लोगों को देता रहता हूँ। तो मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं। लास्ट क्लास में जैसा कि हम लोग डिस्कस कर रहे थे GIC lecturer previous year question papers solution, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस हम लोगों ने जो है कि डिस्कस किए थे, बाकी के क्वेश्चंस रह गए थे, आज हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा है आज का, लेबोरेटरी स्कूल का संबंध है। ऑप्शन ए है प्लूटो से, बी है रूसो से, सी है ड्यूई से, डी है कमीनियस से। तो इसका जो सही आंसर है, लेबोरेटरी स्कूल का जो संबंध है John Dewey, option number C से है, ड्यूई से है। अब इसका एडिशनल इन्फॉर्मेशन हम लोग देख लेते हैं। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, लेबोरेटरी स्कूल क्या है? Laboratory school, laboratory schools it open in 1896, यानी कि अठारह सौ छियानवे में ओपन किए गए। Dewey tested his ideas of education there. यहाँ पर डीवी ने क्या किया था, अपने विचारों को, अपने आइडिया को परीक्षण किया था, टेस्ट किया था, अप्लाई किया था। Classes consisted of theoretical work and practices. यहाँ पर क्लासेस अधिकतर प्रैक्टिस और थ्योरेटिकल वर्क पर बेस होती हैं। The child come to school to do. यहाँ पर बच्चा स्कूल किस लिए आता है, करने के लिए आता है, ना कि केवल थ्योरी सुनने के लिए। Activities were based in craft activities and practical experiences. यानी कुल मिला के लेबोरेटरी स्कूल में क्या होता है, learning by doing method approach है, लर्निंग बाय डूइंग अप्रोच है। यहाँ पर बच्चे को करके सिखाया जाता है, लर्निंग बाय एक्सपीरियंस है, ठीक है। अब अगर हम जॉन डीवी की बात करें तो जॉन डीवी कौन थे? जॉन डीवी को प्रयोजनवाद का जनक माना जाता है, यानी फादर ऑफ प्रैग्मेटिज्म। प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा बातों को, स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है। या फादर ऑफ प्रोग्रेसिविज्म ये भी कहा जाता है, है ना। प्रयोजनवाद का जनक किसे माना जाता है? जॉन डीवी का। और ये 1904 में इन्होंने क्या किया था, कोलंबिया विश्वविद्यालय में ये दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर के रूप में जो है नामित हुए थे, ठीक है। और इनकी जो कुछ रचनाएं हैं जैसे है the school and society, the school and society इनकी रचनाएं हैं इनके, और है द एलिमेंट्री स्कूल रिकॉर्ड, ये कुछ बहुत सी बुकें हैं इन्होंने लिखी हैं, स्कूल्स ऑफ टुमारो। अब इनके अगर हम दार्शनिक विचार की बात करें तो दर्श इनका जो दार्शनिक विचार है ये क्या कहते हैं कि जो सत्य है वो निश्चित नहीं होता, ये देश काल एवं परिस्थिति के अनुसार बदलता रहता है, यह एक सापेक्ष तथ्य है। जॉन डीवी क्या कहते हैं कि सत्य और मूल्य पूर्व निर्धारित नहीं होते हैं, ठीक है। ये आदि परलोक में विश्वास नहीं करते हैं। ये कहते हैं कि जो प्रत्यक्ष जगत है वही सत्य है, है ना। ये कहते हैं प्रयोगों द्वारा ही, प्रैक्टिकल्स द्वारा ही, एक्सपेरिमेंट द्वारा ही जो है सत्य की उत्पत्ति की जा सकती है या सत्य की उत्पत्ति होती है। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन ये कहते थे, school is a miniature of society, यानी कि इस समाज को बहुत ही इंपॉर्टेंट मानते हैं सोसाइटी को बालक के विकास में। और ये कहते हैं कि अगर आपको किसी भी सोसाइटी का अध्ययन करना है तो वहाँ के किसी भी एक स्कूल का जाकर आप फील्ड विजिट कराइए। तो ये था जॉन डीवी के बारे में, इन्होंने कई बातें कही हैं, यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें आपसे यहाँ डिस्कस की। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, किसने कहा था कि सामाजिक परिवर्तन लोगों के कार्य करने और विचार की पद्धतियों में संशोधन का नाम है? ऑप्शन ए है आपका सर जॉन्स, ऑप्शन बी है जेनसन, सी है डेविस और डी है गिलिन एवं गिलिन। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो है जेनसन, जेनसन इसका सही आंसर है। जेनसन के अनुसार जेनसन ने क्या कहा था, सामाजिक परिवर्तन जो है, सामाजिक परिवर्तन को व्यक्तियों को कार्य करने और विचार करने के तरीकों में उत्पन्न होने वाला परिवर्तन कहकर परिभाषित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 87, किसने दृढ़ता के साथ कहा कि ताकत अच्छाई है और कमजोरी पाप है? किसने दृढ़ता के साथ कहा कि ताकत अच्छाई है और कमजोरी पाप है? तो ऑप्शन है आपका टैगोर, बी है विवेकानंद, सी है गांधी जी, डी है अरविंद। तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ऑप्शन नंबर बी विवेकानंद जी ने ये कहा था कि ताकत अच्छाई है और कमजोरी पाप है। विवेकानंद के बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो है वो मैं देना चाहता हूँ आपको। इन्होंने राजयोग, राजयोग, कर्मयोग, ज्ञान योग, भक्ति योग, ये मार्ग बताए थे, है ना। कर्मयोग, भक्ति योग, ज्ञान योग, इनकी रचनाएं भी हैं। और साथ ही साथ रामकृष्ण मिशन की स्थापना भी इन्होंने की थी। रामकृष्ण मिशन या रामकृष्ण मठ कह सकते हैं, अठारह सौ सत्तानवे में, ठीक है। और मॉडर्न वेदांता का इन्होंने जनक माना जाता है। वेदांत दर्शन के ये पक्षधर थे, प्रबल समर्थक थे वेदांत दर्शन के। मॉडर्न वेदांता का इन्हें पक्षधर कहा जाता है। और इन्हीं के शब्दों में अगर हम बात किए जाए तो ये क्या कहते हैं, शिक्षा का अर्थ मनुष्य में निहित शक्तियों का पूर्ण विकास है, न कि मात्र सूचनाओं का संग्रह। शिक्षा उस सन्निहितता पूर्णता का विकास है जो मनुष्य में पहले से ही विद्यमान है। ये स्टेटमेंट डायरेक्ट पूछा भी जा सकता है आप लोगों से। साथ ही साथ ये कहते थे, वीर बनो, हमेशा कहो मैं निर्भर हूँ, सबसे कहो डरो मत, भय मृत्यु है। इस टाइप के जो स्लोगन्स हैं वो स्वामी विवेकानंद जी की ही जो है देन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें आपकी कोई स्क्रीन पर है, एक प्रजातांत्रिक देश में सामाजिक परिवर्तन का सबसे प्रभावशाली कारक कौन सा है? ऑप्शन ए है आपका धर्म, बी है शिक्षा, सी है परिवार, डी है समुदाय। तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ऑप्शन नंबर बी शिक्षा। सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए क्या लिखा है, एक प्रजातांत्रिक देश में सामाजिक परिवर्तन का सबसे प्रभावशाली कारण कौन है? यानी कि जब हमारा education, जो हमारी सोसाइटी एजुकेटेड होगी तो वो सामाजिक परिवर्तन, सोशल रिफॉर्म लाने में सबसे प्रभावशील होगी, ठीक है, क्योंकि यह चक्र कभी नहीं रुकता है, यह हमेशा गतिशील रहता है। और शिक्षा जो है विविध भूमिकाओं द्वारा समाज में परिवर्तन लाने का क्या करती है, प्रयास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, नकारात्मक शिक्षा की संकल्पना किसने दी थी? नकारात्मक शिक्षा की यहाँ बात हो रही है। ऑप्शन है आपका रूसो, प्लेटो, ऑप्शन सी है ड्यूवी और ऑप्शन जो आपका डी है अरविंद। तो नकारात्मक शिक्षा की यहाँ बात हो रही है, तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। नकारात्मक शिक्षा की बात की है रूसो ने, ठीक है। रूसो जो है प्रकृतिवाद से संबंधित हैं, इन्हें प्रकृतिवादी माना जाता है और इनकी एक बहुत फेमस रचना है एमाइल। तो रूसो ये कहते थे कि नियामक या नियंता के हाथ से जो भी चीज़ मिलती है, यानी जो बालक आता है वो एकदम शुद्ध होता है, लेकिन समाज में आते ही ये क्या है कि दूषित हो जाता है, यानी सामाजिक लोग, सोसाइटी उसे दूषित कर देती है। तो यहाँ पर जो निगेटिव education का इनके शब्दों में मतलब है, निगेटिव education का मतलब यह है कि रूसो ये मानते थे कि बालक के अंदर जितने भी निगेटिविटी है उसको केवल रिमूव कर दिया जाए तो बालक जो है ऑटोमेटिक जो है उसका सर्वांगीण विकास हो जाएगा। यानी इन्होंने बात क्या की कि बालक के अंदर जो अच्छे गुण हैं वो तो हैं, उसे रहने दो एज it is, लेकिन जो नकारात्मक गुण है, नकारात्मक बातें हैं, नकारात्मकता है, उसका जो है नाश किया जाए ताकि बालक जो है बालक का सर्वांगीण विकास हो सके, समाज में वो एक अच्छे पोजीशन पे पहुंच सके। इसी को इन्होंने निगेटिव education कहा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शिक्षा में योग की शुरुआत किसने की? ऑप्शन ए है आपका गांधी जी ने, ऑप्शन बी है टैगोर ने, ऑप्शन सी है श्री अरविंद ने, ऑप्शन डी है विवेकानंद जी ने। तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। जो श्री अरविंद जी हैं या इन्हें अरविंदो भी कहा जाता है, इन्होंने जो है शिक्षा में योग की शुरुआत की थी। अब अरविंदो के दर्शन की बात करें तो इन्होंने इंटीग्रल education, इंटीग्रल education की बात की है, सर्वांग शिक्षा जिसे कहते हैं, इंटीग्रल education की बात की है, यानी सर्वांग शिक्षा का कॉन्सेप्ट किसने दिया है? श्री अरविंदो ने दिया है। इसमें इन्होंने कहा क्या है कि व्यक्ति का के अनुसार मनुष्य के जो, इनके अनुसार क्या है, मनुष्य के अंतःकरण के चार पटल होते हैं, जिसे इन्होंने क्या कहा, चित्त, मन या मनस, बुद्धि और ज्ञान। अगर व्यक्ति का ये सारी चीज़ें जो है विकसित हो गई, सर्वांगीण विकास हो गया, तो व्यक्तित्व के चरित्र का ऑटोमेटिक जो है विकास हो जाता है, इनका मानना ये था, ठीक है। तो इंटीग्रल education के सूत्रधार भी जो हैं श्री अरविंदो हैं। और साथ ही साथ अगर हम बात करें 1910 ईस्वी में इन्हीं के नाम पर जो है फ्रेंच उपनिवेश के शासन में पौंडीचेरी में एक आश्रम की स्थापना की गई, जिसका नाम क्या रखा गया, अरविंद आश्रम या अरविंदो आश्रम इसका नाम रखा गया, ठीक है। और अगर हम बात करें सर्वांग शिक्षा का कॉन्सेप्ट भी इन्होंने दिया है, जैसा कि डिस्कस हम लोग कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं आपकी स्क्रीन पर, सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रतिपादक थे। सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रतिपादक थे। ऑप्शन ए है आपका कोहलर, यहाँ मिसप्रिंट है, कोहलर होगा। ऑप्शन बी है थॉर्नडाइक, सी है स्किनर, डी है पेवलो। तो इसका जो सही आंसर है option A Kohler. Insight theory of learning किसकी है? कोहलर, कोहलर की है, ठीक है। इनसाइट थ्योरी ऑफ लर्निंग किसकी है? कोहलर की है। और ये जो किस स्कूल से संबंधित है? ये गेस्टाल्टवाद से संबंधित साइकोलॉजिस्ट हैं, गेस्टाल्टवाद, गेस्टाल्टवादी इन्हें कहा जाता है, गेस्टाल्टवाद, ठीक है। इसमें कुछ इनके साथ के जो मनोवैज्ञानिक थे, जैसे मैक्स वर्दिमर ने तो इनके इसकी स्थापना ही की थी गेस्टाल्टवाद की। साथ ही साथ इनके कुर्थ हैं, कोफका हैं, ये सब लोगों ने मिलके जो है गेस्टाल्टवाद की नींव रखी थी। तो अगर कहा जाए कि सीखने की अंतर्दृष्टि के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे, तो कोहलर थे। इन्होंने इनसाइट थ्योरी ऑफ लर्निंग दी थी और इन्होंने कहा था जब किसी समस्या का समाधान हो जाता है तो बालक के अंदर एक आहा अनुभव, आहा एक्सपीरियंस डेवलप होता है, ए एच ए, है ना। और इन्होंने जिस पर प्रयोग किया था, ये भी कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, उस चिंपैंजी का क्या नाम था, सुल्तान नामक था जानवर, उसके ऊपर इन्होंने प्रयोग किए थे। अब अगर हम एडिशनल इन्फॉर्मेशन में बात करें तो जो ऑप्शन बी है थॉर्नडाइक, थॉर्नडाइक की जो थ्योरी है ट्रायल एंड एरर, ठीक है। थ्योरी ऑफ कनेक्शनिज्म यानी संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया है, थॉर्नडाइक ने दिया है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन है ये, जिसमें इन्होंने law of readiness, law of exercise, law of effect की बात की है। उसके बाद ऑप्शन बी है आपका, माफ़ कीजिएगा, ऑप्शन सी है स्किनर। अब स्किनर की बात करें तो स्किनर की जो थ्योरी है उसको हम लोग बोलते हैं operant conditioning theory, operant conditioning theory या क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। और पेवलो जो है, पेवलो ने दी है option, option number D, Pavlov का जो सिद्धांत है उसे हम लोग कहते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी। पेवलो का जो सिद्धांत है उसे हम लोग क्या कहते हैं, classical conditioning theory. Next question है आपका 92, शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता है। ऑप्शन ए शारीरिक विकास में तीव्रता, ऑप्शन बी मानसिक विकास में तीव्रता, ऑप्शन सी मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार, डी है सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता। तो ये पहला ऑप्शन है फिजिकल डेवलपमेंट, दूसरा है मेंटल, तीसरा है इंस्टिंक्ट, मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार, यानी जो बालक का इंस्टिंक्ट होता है, यानी बालक जब पैदा होता है तो उसे बाई बर्थ जो इंस्टिंक्ट मिलते हैं, जैसे खांसना, छींकना, आंखें मिचना, जो भी कुछ हो, डेफिकेशन, ये सारी चीज़ें, ये शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता है। और डी है सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता, यानी कि जो इन्फेंसी स्टेज होती है उसकी प्रमुख अवस्था विशेषता क्या है, वो होगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार। यानी जो बालक का इंस्टिंक्ट होता है, इन्फेंसी स्टेज में बालक अपने इंस्टिंक्ट के जरिए ही सारी क्रियाओं को करता है। और इसे जो बहुत से मनोवैज्ञानिकों ने इसका जो टाइम पीरियड बताया है by birth to two year, यानी जीरो से दो साल की ये अवस्था होती है शैशवावस्था, जिसमें बालक की मूल प्रवृत्तियाँ बहुत ही प्रबल होती हैं। शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार है, ठीक है। मूल प्रवृत्तियाँ जैसे शिशु भूख लगने पर रोने लगता है जब उसे भूख लगी होती है, है ना, या किसी अनजान को देख लेता है तो रोने लगता है, या क्रोध आने पर शिशु हाथ पैर अपने जो है फड़फड़ाने लगता है। तो ये इसके मुख्य विशेषताएं हैं बाल्य शैशवावस्था की। क्वेश्चन नंबर 93 आपका, व्यक्ति के संसार का परिमार्जन ही अधिगम है, यह संबंध है, यह यह संबंधित है किससे? क्षेत्र सिद्धांत से, ऑप्शन ए है, बी है समीपता अनुबंध सिद्धांत से, सी है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत से, डी है अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत से। तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, option number A field theory, क्षेत्र सिद्धांत, यानी कि व्यक्ति के संसार का परिमार्जन ही अधिगम है। ये स्टेटमेंट किसका है? ये है क्षेत्र सिद्धांत का। और क्षेत्र सिद्धांत दिया किसने है? आप लोगों ने सुना होगा कर्ट लेविन का नाम। कर्ट लेविन ने जो है फील्ड थ्योरी दी है और इसमें इन्होंने बताया क्या है कि जो इन्होंने तीन भागों में बांटकर पर्सनालिटी को डिफाइन किया है। इसमें जिसमें इन्होंने बताया है एक पर एक इंसान जो होता है उसका एक पर्सनल इंडिविजुअल क्षेत्र होता है, दूसरा उसका साइकोलॉजिकल इन्वायरमेंट होता है और तीसरा उसका लाइफ स्पेस होता है। तो इस तरीके से उन्होंने बहुत ही अच्छी बातें की हैं व्यक्तित्व के विकास में और बताई भी हैं। इसको हम लोग डिटेल में अगर देखना चाहें तो ये है life space of an individual according to Lewin. तो लेविन ने ये देखिए जो ये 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 वाला सर्किल है ये पर्सन को डिनोट करता है, ये जो ये वाला सर्किल है ये आपका साइकोलॉजिकल इन्वायरमेंट है और ये इस इनके बीच का जो स्पेस है इसे वेक्टर बोलते हैं, कर्षण। यानी कि जब पॉजिटिव गोल होता है तो वेक्टर कर्षण व्यक्ति को गोल की ओर खींचता है और जो निगेटिव होता है तो व्यक्ति उससे दूर जाना चाहता है। और इसके बीच का जो बाह्य क्षेत्र है यानी कि जो आपका psychology boundary of life life space है और जो foreign hull of life space है, जो बाउंड्री इसके बीच का जो क्षेत्र है ये आपका क्या कहलाता है, life foreign hull of life space. अब लाइफ स्पेस का मतलब क्या है, इन्होंने लाइफ स्पेस किसे कहा? जो लाइफ स्पेस है इनके शब्दों में life space equal to person plus psychological environment, यानी कि जो पर्सन प्लस साइकोलॉजिकल इन्वायरमेंट का जो इंटरेक्शन है उसी को इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने लाइफ स्पेस कहा है। और अगर हम इसको टेक्निकल टर्म में बताना चाहें तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, behaviour equal to function of person plus psychological environment. तो ये इनकी थ्योरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है, लेविनियन फील्ड थ्योरी, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, जिसमें बात क्या कही जाती है कि a person is, a person is motivated to meet their individual needs by pursuing various goal. यानी कि जब इंसान की इंडिविजुअल नीड्स पूरी होती हैं या ज़रूरत होती है तो वो मोटिवेट होता है उसको पाने के लिए। The drawing above illustrate the basic principle and demonstrates the complex interaction of the person and the environment with regarding to the particular behaviour. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करें तो क्या है ये, निम्न में से कौन अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का लक्षण नहीं है? ऑप्शन ए है आपका सहनशीलता, ऑप्शन बी है समायोजन क्षमता, ऑप्शन सी है आत्ममूल्यांकन की क्षमता, ऑप्शन डी है संवेगात्मक अपरिपक्वता। तो क्वेश्चन ध्यान से समझिए, निम्न में से कौन अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का लक्षण नहीं है? क्वेश्चन पढ़ते ही आपको आंसर समझ में आ जाएगा कि जो ऑप्शन नंबर डी है संवेगात्मक अपरिपक्वता अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का लक्षण नहीं होगा। इसका मतलब क्या है, इमोशनल इमेच्योरिटी। अगर हम इसको इंग्लिश टर्म में बात करें तो इमोशनल इमेच्योरिटी जिसे हम बोलेंगे, यानी जब कोई भी इंसान इमोशनली इमेच्योर है तो जाहिर सी बात है उसका मेंटल हेल्थ या इनबैलेंस्ड हो जाएगा। ठीक है, अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का लक्षण सहनशीलता है, टॉलरेंस, समायोजन क्षमता यानी एकोमोडेशन, दूसरों से समायोजित करने की क्षमता और आत्ममूल्यांकन करने की क्षमता, ये सब मानस-, अच्छे मानसिक स्वास्थ्य की उदाहरण हैं, लेकिन संवेगात्मक अपरिपक्वता नहीं है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, बुद्धि का एक कारक सिद्धांत दिया गया था। ऑप्शन ए है थॉर्नडाइक द्वारा, बी है स्किनर द्वारा, सी है बीने द्वारा, डी है गिलफोर्ड द्वारा। तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, option number C Simon Binet द्वारा बुद्धि का एक कारक सिद्धांत दिया गया था। साइमन बिने द्वारा बुद्धि का एक कारक सिद्धांत दिया गया था। अगर हम बिने की बात करें तो 1905 में इन्होंने साइमन के साथ मिलकर बुद्धि नापने का, बुद्धि परीक्षण का या इंटेलिजेंस टेस्ट एक डेवलप किया था। थॉर्नडाइक की बात करें तो थॉर्नडाइक और आपका जो गिलफोर्ड हैं, इन दोनों ने मिलकर मल्टी फैक्टर थ्योरी दी थी। यानी मल्टी फैक्टर थ्योरी की बात करें तो दो लोगों का इसमें नाम आता है। थॉर्नडाइक ने एक थ्योरी दी थी, एक थ्योरी गिलफोर्ड ने दी थी। गिलफोर्ड की जो थ्योरी है उसको थ्री डी थ्योरी या थ्री डायमेंशनल थ्योरी बोलते हैं, जिसमें कंटेंट, ऑपरेशन और प्रोडक्ट टाइप की चीज़ें हैं। ऑप्शन नंबर बी की बात करें एडिशनल इन्फॉर्मेशन में, तो यहाँ स्किनर द्वारा दी गई थी ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी या क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। अभी जस्ट इस क्वेश्चन से पहले थोड़ी देर पहले हम लोगों ने डिस्कस भी किया था इसको। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका सही आंसर है, साइमन बिने ने जो है बुद्धि का एक कारक सिद्धांत दिया था। क्वेश्चन नंबर 96 है आपका, रोशार्क स्याही धब्बा परीक्षण में कार्डों की संख्या होती है। ऑप्शन ए है आपका एट, बी है आपका, ऑप्शन बी है आपका टेन, ऑप्शन सी है आपका ट्वेल्व। तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ।
ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। रोशार्क स्याही धब्बा परीक्षण में इंक ब्लॉट टेस्ट में दस कार्डों की कार्डों की संख्या दस होती है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो इसे हरमन रोशार्क ने 1921 में दिया था। इसमें टोटल टेन कार्ड होते हैं, जिसमें से पांच ब्लैक एंड वाइट होते हैं और पांच कलरफुल कार्ड्स होते हैं। ये एक प्रक्षेपी विधि है, ये एक प्रोजेक्टिव टेक्निक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। रोशार्क धब्बा परीक्षण में जो है कार्डों की संख्या टोटल दस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विस्मृति के सामान्य कारक हैं। ऑप्शन ए है मानसिक अस्वस्थता, ऑप्शन बी है अनुपयोग, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आंसर खुद ही आपके सामने दिख रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर सी होगा, ए व बी। यानी कि फॉरगेटिंग के फैक्टर्स क्या हैं, हम क्यों भूलते हैं किसी भी चीज़ को, हम याद करते ही क्यों भूल जाते हैं या देखते ही क्यों भूल जाते हैं। तो इसका जो सही आंसर है दो, दोनों चीज़ें, एक तो हम मेंटली हेल्थ नहीं है, मेंटल हेल्थ हमारी सही नहीं है, दूसरा अनुप्रयोग, हम किसी भी मेमोरी का जब तक अनुप्रयोग नहीं करेंगे तो धीरे धीरे हमारे दिमाग से निकलती जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए एवं बी इसका जो है दोनों सही होगा। यानी कि इसके कुछ कारण एडिशनल मैं बताना चाहता हूँ। जब हम रिवाइज नहीं करते हैं चीज़ों को तो हम चीज़ों को भूल जाते हैं। दूसरा, हमारा उसमें इंटरेस्ट नहीं है किसी भी चीज़ को में। तीसरा, हम थिंकिंग थिंकिंग नहीं करते, यानी मनन और चिंतन नहीं करते। चौथा, हम विश्वासपूर्वक स्मरण करना नहीं चाहते या नहीं करते हैं। तो ये कुछ कारण थे इसमें भूलने के, और भी बहुत से कारण हैं, लेकिन यहाँ पर इतना ही डिस्कस कर लिया, बहुत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, शिक्षा की दृष्टि से मानव विकास का कौन सा पक्ष सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? शारीरिक पक्ष, सामाजिक पक्ष, मानसिक पक्ष, संवेगात्मक पक्ष। तो थोड़ा सा सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा टफ भी है। क्यों? क्योंकि इसमें कोई भी पक्ष अगर ध्यान से देखें तो सारे पक्ष महत्वपूर्ण हैं, लेकिन यहाँ पर बात की गई है शिक्षा की दृष्टि से। तो शिक्षा की दृष्टि से यानी यहाँ देखिए फिजिकल हेल्थ तो मायने रखता है, लेकिन सर्वाधिक महत्वपूर्ण की बात हो रही है। सोशल भी मायने रखता है, लेकिन सर्वाधिक महत्वपूर्ण की बात हो रही है। मानसिक भी मायने रखता है, लेकिन अगर आपका इमोशनल इम्बैलेंसिंग है आपके अंदर या आपके बच्चे के अंदर या किसी के भी अंदर, तो शिक्षा की दृष्टि से बालक उसमें हमेशा पिछड़ा हो जाएगा। क्योंकि आप अगर इमोशनली कोई भी बालक डिस्टर्ब होता है तो उसमें हीनता की भावना आ जाती है, इन्फीरियरिटी आ जाती है, वो अपने आप को दूसरों से कम आंकने लगता है। तो जो संवेगात्मक अस्थिरता है वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण है या महत्वपूर्ण बाधा साबित होती है शिक्षा की दृष्टि से। यानी कि शिक्षा की दृष्टि से क्या है, संवेगात्मक विकास में व्यक्ति का सामाजिक गुणों का विकास सही से नहीं हो पाता है, साथ ही साथ शारीरिक एवं मानसिक गुणों का विकास होता रहता है। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बुद्धि लब्धि की गणना का सूत्र है। अब बुद्धि लब्धि की गणना का सूत्र क्या है? M A upon C A, C A upon A, option B M A upon C A गुणे hundred, option D M A upon C A. ये ऑप्शन डी थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे C A upon M A into hundred होगा। अब इसके सही आंसर की बात कर लेते हैं तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। जो बुद्धि लब्धि होती है, I Q जो होता है इंटेलिजेंट क्वोशेंट, वो mental age upon chronological age into hundred होता है। जहाँ पर मेंटल एज क्या है, बालक की जो मानसिक आयु होती है, क्रोनोलॉजिकल एज क्या होती है, तैथिक आयु, यानी बाल-, बालक की जो रियल एज है वो होती है, और उसे हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके I Q जो है निकाल लेते हैं। अब अगर एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो जो I Q का कॉन्सेप्ट है, I Q का जो कॉन्सेप्ट है, फार्मूला है, किसने दिया है, टर्मन ने। टर्मन ने दिया है, कब दिया था, 1916 में। लेकिन एक क्वेश्चन साथ ही साथ और पूछ लिया जाता है कि I Q की अवधारणा किसने दी थी। तो सबसे पहले जो I Q का सुझाव दिया था वो 1912 में विलियम स्टर्न ने दिया था। ध्यान से समझिएगा, I Q का जो सुझाव दिया था विलियम स्टर्न ने 1912 में दिया था, पहले ही वो दे चुके थे, लेकिन I Q का जो फार्मूला है उसे टर्मन ने 1916 में प्रूव किया था, लाया था, जनरेट किया था। तो थोड़ा सा फाइन डिफरेंस है दोनों में, इसी में बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो इसको ध्यान से याद रखिएगा, ठीक है। हो सकता है ये क्वेश्चन इस बार पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हमारा व्यक्तित्व के परिणाम स्वरूप विकसित होता है, यानी कि जो पर्सनैलिटी है is the product of what. पहला ऑप्शन नंबर ए आनुवंशिक प्रभाव यानी जेनेटिक इफेक्ट है, बी है जेनेटिक है, इसको हम हेरिडिटी भी कह सकते हैं, एच पर्यावरणीय प्रभाव एनवायरमेंट एनवायरमेंटल इफेक्ट, और ऑप्शन नंबर सी है ए और बी दोनों, और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए जो पर्सनैलिटी है वो केवल मात्र एक फैक्टर पर डिपेंड नहीं है, वो क्या है, हमारी पर्सनैलिटी जो है किसी भी बालक की, it is the function of personality is the function of both heredity into environment, यानी कि जो इंटर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप है या जो अंतर्वैयक्तिक अंतर्वैयक्तिक संबंध है हेरिडिटी और एनवायरनमेंट का, वो व्यक्तित्व के निर्माण में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, दोनों का होना बहुत ही ज़रूरी है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है कि हमारा व्यक्तित्व पर आनुवंशिक एवं परिणामी प्रभाव के परिणाम स्वरूप विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर 101 है आपका, निम्नलिखित में से प्रचलित अप्राचलिक परीक्षण नहीं है, यानी नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट की बात हो रही है यहाँ पे, नॉन पैरामेट्रिक। ऑप्शन ए है आपका काई स्क्वायर टेस्ट, बी है टी स्क्वायर टेस्ट, माफ़ कीजिएगा टी टेस्ट, सी है साइन टेस्ट या चिन्ह परीक्षण, डी है मान विटनी यू टेस्ट. तो इसका जो सही आंसर है सबसे पहले मैं वो आपको बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट की बात करी जा रही है, तो जो काई वर्ग है, चिन्ह है, मान विटनी है, ये सारे नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट हैं, लेकिन इसमें पूछा है कौन सा नहीं है। ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए। तो नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट जो है टी टेस्ट नहीं है, क्योंकि T test purely parametric test है, T test purely parametric test है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में इसको हम देख लेते हैं क्या है।
तो जो आपका देखिए पूरी मैंने फिगर यहाँ सामने डिनोट कर दिया है। जो टेस्ट है पैरामेट्रिक टेस्ट और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट दो टाइप के होते हैं। उसमें भी पैरामेट्रिक टेस्ट वन सैंपल और टू और मोर सैंपल, इसी तरीके से नॉन पैरामेट्रिक वन और टू और मोर सैंपल। अब जब वन सैंपल टेस्ट होते हैं उसमें टी टेस्ट और जेड टेस्ट आता है। टू और मोर सैंपल में जो टेस्ट होते हैं वो भी दो टाइप के इंडिपेंडेंट सैंपल्स जैसे टू ग्रुप टी टेस्ट और जेड टेस्ट, और पेयर्ड सैंपल्स जैसे पेयर टी टेस्ट। यानी कुल मिला के टी टेस्ट और जेड टेस्ट जो है पैरामेट्रिक टेस्ट हैं। और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट की बात करें तो वन सैंपल वाले में जो है काई स्क्वायर टेस्ट है, है ना, रन्स हैं, बाइनोमियल है, ठीक है, ये सारे टेस्ट नॉन पैरामेट्रिक हैं। साथ ही साथ पेयर्ड सैंपल्स में देखो तो साइन टेस्ट है, विलकॉक्सन है, मैकनेमार है, काई स्क्वायर टेस्ट है, है ना, मान विटनी यू टेस्ट है, काई स्क्वायर है, मीडियन है, ये सारे जो है नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट के एग्जाम्पल हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखेंगे क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्वसनीयता गुणांक या स्थिरता गुणांक के नाम से जाना जाता है? यानी कि जो रिलायबिलिटी कोफिशिएंट है या स्टेबिलिटी कोफिशिएंट के नाम से इनमें से कौन सा जाना जाता है? कौन सा विश्वसनीयता विश्वसनीयता गुणांक यानी कौन सा रिलायबिलिटी कोफिशिएंट जो है स्टेबिलिटी कोफिशिएंट के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है आपका परीक्षण पुनर्परीक्षण विश्वसनीयता यानी कि टेस्ट रीटेस्ट रिलायबिलिटी इसको बोलते हैं, टी आर आर। दूसरा है आपका स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी यानी एस अर्धविच्छेद विश्वसनीयता। सी है आपका तार्किक समतुल्यता इक्विवेलेंट, और डी है ह्यूट विश्वसनीयता। तो इसका जो सही आंसर है सबसे पहले मैं वो आपको बता देना चाहता हूँ। ऑप्शन नंबर ए जो टेस्ट रीटेस्ट रिलायबिलिटी है उसका सीधा संबंध जो है स्थिरता गुणांक से है और इसे ही स्थिरता गुणांक के नाम से जाना जाता है, यानी स्टेबिलिटी कोफिशिएंट के नाम से टेस्ट रिटेस्ट को जाना जाता है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में देख लेते हैं, जो आपका आपकी जगह रिलायबिलिटी है इसमें स्टेबिलिटी और कंसिस्टेंसी दो चीज़ें होती हैं। रिलायबिलिटी का संबंध होता है स्टेबिलिटी से और कंसिस्टेंसी से। अब स्टेबिलिटी को कौन कौन इफेक्ट डालता है, जैसे टेस्ट रीटेस्ट, देखिए यही क्वेश्चन में आपका पूछा गया है। तो टेस्ट रीटेस्ट का जो संबंध है किससे है, स्टेबिलिटी से, और पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी का भी संबंध इसी से है, ठीक है। इसी तरीके से कंसिस्टेंसी की बात करें तो inter item consistency reliability, inter rater और स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी। जो स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी है एडिशनल इन्फॉर्मेशन में बताना चाहता हूँ, जो स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी है उसे हम लोग स्पीयरमैन ब्राउन प्रोफेसी फार्मूला भी कहते हैं स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी को निकालने का, जिसका फार्मूला क्या होता है, R T T equal to two R upon one plus R होता है। ये भी बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये इसका फार्मूला है, इसे स्प्लिट हाफ मेथड कहते हैं और स्पीयरमैन ब्राउन प्रोफेसी फार्मूला भी इसे कहते हैं। तो स्थिरता गुणांक का संबंध डायरेक्टली किससे होता है, वो आपका होता है टेस्ट रिटेस्ट मेथड से। तो आज हम लोगों ने इतने क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, बाकी के क्वेश्चंस हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे और इस तरीके से ये Previous Year Paper ये कंफर्म क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे देना चाहता हूँ, अगर आप कंटेंट को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं तो उसके लिए मैंने ये पूरी फ़ोटो डाल रखी है। जब आप यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यहाँ आपकी सारी प्लेलिस्ट खुल जाएगी। जैसे GIC lecturer previous year question paper आप देखना चाहते हैं तो ये है, कंटेंट के लिए ये है, New jobs vacancies PhD admission की इन्फॉर्मेशन के लिए ये प्लेलिस्ट दे रखी हुई है, UGC NET paper first के लिए प्लेलिस्ट यहाँ दे रखी है। देखिए साइकोलॉजी के लिए ये है, education UGC NET education के लिए ये है, प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रही है। साथ ही साथ बात करें सीटेट के भी क्वेश्चन पेपर्स Previous Year के डाल रखे हैं मैंने, और साथ ही साथ UGC NET previous year question paper solve paper भी मैंने डाल रखा है। तो आप यहाँ से जाकर एक्सेस करिए, कंटेंट बहुत अच्छे अच्छे पड़े हुए हैं, इसे एक्सेस करके आप काफ़ी अच्छी तैयारी कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और थैंक यू सो मच। आपका दिन शुभ हो।